आज हम वेल मशली के बारे में जानेंगे वेल समुद्र में रहने वाली एक विशाल काय मशली है वेल मशली की निम्न प्रजातियां स्पर्म, किलर, पाइलेट, बेलूगा, हम्प बैग और ब्लू वेल हैं ब्लू वेल इन सब में सबसे विशाल होती है ब्लू वेल की लंबाई औसतन सत्तर से असी फुट होती है लेकिन अधिकतम लंबाई 110 फुट होती है और इनका वजन 150 टन से 170 टन तक होता है ये बाकी इस्तंधारी प्राणियों की तरह हवा में सांस लेती है ये ब्लू होल जो इनके सिर के उपरी हिस्ते में इस्तित होता है उसके द्वारा सांस लेती है जब ये सांस लेती है तो सांस लेने के साथ बहुत अधिक मात्रा में पानी भी इनके फेफडों में जमा हो जाता है जिसे बाद में ये फवारे के रूप में बाहर फेंग देती है इनके शरीर में बाल होते हैं और वेल मशली की चमड़ी बहुत मोटी होती है जिससे ये उर्जा का सेंचे कर अपने शरीर की रक्षा करते हैं इनमें कुछ हड़ियां और एक रीड होती हैं इनके हाट में चार चेंबर होते हैं मादा वेल एक बार में एक ही बच्चे को जन्म देती हैं और बच्चों को दूद भी पिलाती हैं इनके बच्चे एक साल ठकी अपनी मा के साथ रहते हैं वेल मशली आराम तो करती हैं लेकिन कभी भी लंबे समय तक सो नहीं सकती दरसल इनके शरीर का आकार गोल होता है जिसकी वज़े से अगर ये सो जाए तो डूप कर मर जाएंगे केवल वेल का मस्तिश्क ही कुछ समय के लिए सोता है वेल का आधा मस्तिश्क सोता है तो आधा मस्तिश्क जागता है ब्लू वेल अपने साथियों के साथ संपर्क करते समय मधुर ध्वनी निकालती है जो मीलों दूर तक सुनाई देती है इन्हें वेल सौंग भी कहते है इनका भोजन मशलिया हुआ करती है ये 30 मील प्रतिगंटे की रफतार से तैर सकती है हमने जाना वेल की निम्न प्रजातियों और विशेश तोर पर ब्लू वेल के बारे में